हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इलेवेंथ क्लास में लेक्चर नंबर थ्री सेट थ्योरी का डिस्कस करेंगे। अच्छा, लेक्चर नंबर वन में इंट्रोडक्शन टू सेट, आपका सबसेट्स, ठीक है, टाइप ऑफ सेट, वो सब हमने कर लिया था कवर। अच्छा, लेक्चर नंबर टू आपका इंटरवल एज अ सबसेट, ठीक, उसके बाद ऑपरेशन ऑन सेट, फिर वेन डायग्राम, ये सब चीजें कवर की थी। अच्छा, लेक्चर नंबर थ्री में ना जो लास्ट टॉपिक हमने लेक्चर टू में छोड़ा था वेन डायग्राम, स्टार्ट वहीं से करेंगे, कनेक्ट होता है ये टॉपिक आपका, क्योंकि प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस में जब मैंने लेक्चर टू क्लोज किया था तो मैंने आपको बताया था प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस में वेन डायग्राम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो वो एक बार पहले वेन डायग्राम को इन दो क्वेश्चन से रिवाइज करते हैं, then आगे प्रोसीड करेंगे। अच्छा, Venn diagram to represent A intersection B union C whole complement, terms याद आ गई, Intersection Union कॉम्प्लीमेंट। अच्छा, जब इसका वेन डायग्राम बनाना है तो आपको मैंने बोला था आप एक यूनिवर्सल सेट कंसिडर करोगे डिनोटेड बाय अ रेक्टेंगल। हमने क्या किया, एक रेक्टेंगल ले लिया, हमने एक रेक्टेंगल ले लिया और ये रेक्टेंगल आपका क्या डिनोट करता है बच्चों, यूनिवर्सल सेट। अच्छा, फिर जब तीन सेट की बात करता है तो तीन ओवरलैपिंग सर्कल्स आप बना देते हो, तीन ओवरलैपिंग सर्कल आप बना देते हो, ठीक है, मतलब कोशिश करना जितने फाइन सर्कल बन जाए, एबीसी, आपने तीन सर्कल बना दिए। अब इसमें आपको कहता है कि A intersection B union C का कॉम्प्लीमेंट, थोड़ा सा याद करने की कोशिश करते हैं। बी यूनियन सी का मतलब आप बी वाला सर्कल और सी वाला सर्कल दोनों इंक्लूड करोगे, ठीक है। यूनियन का मतलब क्या था कि आप बी और सी दोनों को कंसिडर करोगे, ठीक है। लेकिन जैसे मान लो मैंने बी और सी को कंसिडर कर लिया, लेकिन यहां पे दिया कॉम्प्लीमेंट, तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब इसको छोड़ के बाकी सारा, मतलब आपके पास क्या आ गया, इसको छोड़ के ये बाकी सारा ये। तो वेन डायग्राम में एक्चुअली क्या है कि सर्कल्स तो आप बना दोगे, मेन होता है कि इसमें कौन सा रीजन शेड करना है हमें, कौन सा रीजन इसमें इंक्लूड हो रहा है। तो अगर मैं बात करूं इस पूरे की, तो बी और सी का यूनियन छोड़ के ये सारा हम ले सकते हैं बी यूनियन सी के कॉम्प्लीमेंट में, बी यूनियन सी के कॉम्प्लीमेंट में। अब ध्यान से सुनना, बी यूनियन सी का कॉम्प्लीमेंट ये आपको सारा दिख रहा है और ए, ए आपका ये है सब। अब इन दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है आपको, इन दोनों में कॉमन वाला पार्ट देखो, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट तो नहीं है, बी यूनियन सी के कॉम्प्लीमेंट में ये वाला पार्ट तो नहीं है, ना ही ये वाला पार्ट है। लेकिन अगर आप थोड़ा फोकस करो तो ये वाला एक ऐसा पार्ट है, ये वाला, जो आपका बी यूनियन सी के कॉम्प्लीमेंट में भी आ रहा है और ए के पूरे सर्कल में भी आ रहा है। तो फाइनली इसको, फाइनली इसको हम कैसे ड्रॉ करेंगे, फाइनली मैं आपको बताता हूं ये कैसे ड्रॉ होगा। आपने क्या किया, इसको यूनिवर्सल सेट बनाया, समझ आया आपको? आपने तीन ओवरलैपिंग सर्कल बना दिए, ए, बी और सी। बी यूनियन सी का कॉम्प्लीमेंट मतलब ये सारा पार्ट, और ए ये पूरा सर्कल। इंटरसेक्शन का मतलब होता है इन दोनों का कॉमन, तो कॉमन वाला पार्ट बच्चों सिर्फ इतना है, सिर्फ इतना आप हाईलाइट कर सकते हो, ये आपका रिक्वायर्ड वेन डायग्राम है। ठीक है, तो पिछली बार मैंने आपको यूनियन का वेन डायग्राम, इंटरसेक्शन का वेन डायग्राम, अच्छा complement, difference of two set, इन सबके वेन डायग्राम सिखाए थे। ये उन सबका कॉम्बिनेशन आपके सामने। ठीक है, तो वेन डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस में क्वेश्चंस आपके इंस्टेंटली क्रैक हो जाएंगे अगर आपको वेन डायग्राम की प्रैक्टिस हो गई। अच्छा, ये तो मैंने आपको विदाउट एलिमेंट्स बताया। यहां पे क्वेश्चन पढ़ो आप, आपको एक सेट गिवन है ए, एक सेट गिवन है बी और सी, और इन तीनों का यूनिवर्सल सेट 1 टू 10 आपको दे दिया। आपको कहता है आप वेन डायग्राम से ये डेटा रिप्रेजेंट करो, वेन डायग्राम से डेटा रिप्रेजेंट करो। अगेन आपने एक रेक्टेंगल कंसिडर कर लिया, रेक्टेंगल यूनिवर्सल सेट रिप्रेजेंट करता है, मतलब सारे एलिमेंट 1 से लेकर 10 तक इसके अंदर आएंगे। अब वह किस तरह से आएंगे, आपने ए, बी और सी तीन सर्कल ले लिए, ओवरलैपिंग होते हैं ये। अब इसमें बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से एलिमेंट्स को प्लेस करना है। जैसे कि आप ये देखो, आप ये देखो तीनों में कौन सा एलिमेंट कॉमन है, ए में 3, बी में 3 और सी में भी 3 है। तो ये पार्ट आपका ऐसा है जो तीनों सेट के अंदर कॉमन है, तीनों सेट में। आपने लास्ट क्लास में दो सेट का ओवरलैप सीखा था, ये तीन सेट का हमने वेन डायग्राम स्टार्ट किया क्लास में आज। तो जो तीनों में कॉमन है हमने वो प्लेस कर दिया, मतलब मेरा 3 वाला एलिमेंट तो यूज हो गया, 3 वाला एलिमेंट यूज हो गया। अच्छा, अब ए और बी दोनों में कॉमन देखना, ए और बी दोनों में कॉमन क्या है, एक तो 3 था वो यूज हो गया और एक 4 भी है। तो ये, ये वाला जो पार्ट है ना, देखो ये वाला पार्ट, ये देखो कौन सा पार्ट, ये वाला पार्ट, इसको जरा ध्यान से देखो, ये ए और बी का कॉमन पार्ट है। तो जो 3 और 4 है आपके यहीं पे तो होने चाहिए, तो 4 मैंने यहां प्लेस कर दिया, सही है। अगर आपको समझ आ गया फटाफट इंस्टेंटली प्लेस कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पे हमने ए और बी का कॉमन ले लिया। अब कहता है बी और सी का कॉमन देखना, आपका 3 था, बी और सी का कॉमन, बी और सी का कॉमन ये वाला पार्ट है बच्चों, ये वाला, इसमें आपका 3 कॉमन था, यूज हो चुका है, 7 रह गया, तो आपने यहाँ पे 7 प्लेस कर दिया, 7 प्लेस कर दिया, आपका ये भी एलिमेंट यूज हो गया, ठीक है। अब आप ए और सी में कॉमन देखो, आपका 3 कॉमन था, यूज हो चुका है, 1 कॉमन है दोनों में। तो ए और सी का कॉमन क्या बच्चों, फिर से एक बार हाईलाइट करके दिखा देता हूं आपको। ए और सी का कॉमन आपका ये है, ये चीजें विजुअलाइज करना सीखना आप, ये ए और सी का कॉमन है, ठीक है। तो ए और सी में कॉमन क्या आ रहा है आपका, 1, 1 यहां पे आ गया, ठीक है, अब रिमेनिंग आपका वन यूज हो गया, it means आपका सी वाला सेट तो कंप्लीटली फिल हो गया, वन थ्री सेवन। सी के अंदर तीन ही एलिमेंट थे, हमने कंप्लीटली दिखा दिए। ए में आपके पास क्या था, वन टू थ्री फोर, तो वन थ्री फोर तो आ गया, टू समवट यहां होगा जो किसी के साथ कॉमन नहीं है। अच्छा बी के लिए three four six seven, three four seven आ गया, सिक्स यहां पर होगा जो किसी के साथ कॉमन नहीं है। बी का एलिमेंट तो जो रिमेनिंग है वो तो लिखोगे ना आप। अब इन सब के अलावा और कौन सा एलिमेंट है आपका, one two three four six seven हो गया, मतलब फाइव रह गया, फाइव रह गया, एट रह गया और टेन और नाइन कंप्लीटली, क्योंकि यूनिवर्सल सेट में वन से लेकर दस तक एलिमेंट थे, तो जो सेट्स के अंदर थे वो हमने प्लेस कर दिए कॉमन वगैरह प्रॉपरली देख के, और जो रिमेनिंग एलिमेंट है जो किसी सेट को इंक्लूड नहीं कर रहे वो बाहर आप यूनिवर्सल सेट के अंदर रिप्रेजेंट कर दोगे। तो ये डेटा रिप्रेजेंटेशन है इन वेन डायग्राम। ठीक है, ये रीजन शेड करना हमने सीखा वेन डायग्राम में। तो वेन डायग्राम आपको याद आ गया, वेन डायग्राम अगर आपको याद आ गया तो अब इसके बाद हम इसमें नेक्स्ट टॉपिक जो मैंने आपको बोला था कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, ये स्कूल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर आप अगर मेंस की बात करते हो तो ये जो एक ऐसा लॉ है आगे कुछ चैप्टर्स में भी यूज होगा, जैसे प्रोबेबिलिटी की अगर आप बात करो तो अभी आप नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात कर रहे हो, आगे चल के प्रोबेबिलिटी में भी तो यही होता है, favourable upon total number of outcomes. तो यहां पे De-Morgan's Law की एप्लीकेशन समझना बहुत जरूरी है। लास्ट क्लास में हमने सिर्फ De-Morgan's Law लिखा था, पहले उसको गिवन सेट्स के थ्रू वेरीफाई करना सीखते हैं और फिर उसका आज प्रूफ भी देखेंगे। ठीक है, उसका फिर हम प्रूफ भी देखेंगे। देखो बच्चों, ए सेट गिवन है, बी सेट गिवन है और यूनिवर्सल सेट दे दिया वन टू थ्री फोर फाइव six. अच्छा, De-Morgan's Law वेरीफाई करने हैं तो आपके दो लॉ थे, आपके दो लॉ थे। पहला लॉ क्या था बच्चों, A union B whole complement is equal to, last lecture में डिस्कस किया था, याद कर लो इसे। ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा बच्चों, कॉम्प्लीमेंट दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और बीच का साइन रिवर्स हो जाता है। यह आपका यूनियन था, यह आपका इंटरसेक्शन है। ठीक है, ऑपरेशन लगाए, ऑपरेशन लगाते हैं। ऑपरेशन कैसे लगाएंगे हम, क्या करेंगे इसमें पहले ए यूनियन बी निकाल के रख लो। ए यूनियन बी क्या होगा, ए और बी दोनों के एलिमेंट आप ले लोगे, ए और बी, ए के एलिमेंट आपने ले लिया वन टू थ्री और फोर। अच्छा, यहां पे हमने बी के एलिमेंट लेने शुरू किए तो थ्री और फोर ऑलरेडी यूज हो चुके हैं, रिपीट नहीं करना। बचा क्या, बी का सिर्फ फाइव और ले लोगे। यूनियन का मतलब होता है टोटल एलिमेंट्स ले लो आप, ए के भी ले लो बी के भी ले लो आप एलिमेंट्स। ठीक है, अच्छा एलएचएस में एलएचएस में आपको ये कह रहा है ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालना है बच्चों, कॉम्प्लीमेंट। अच्छा, कॉम्प्लीमेंट की डेफिनेशन क्या थी? यूनिवर्सल में से जिसका कॉम्प्लीमेंट आपको निकालना है वो वाला सेट माइनस कर दो। मतलब अगर मैं आपको लास्ट क्लास का याद दिलाऊं तो ए कॉम्प्लीमेंट क्या होता था? यूनिवर्सल में से ए वाला सेट माइनस कर दो, ये सीखा था हमने। अभी ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट पूछ रहा है तो यूनिवर्सल में से आप ए यूनियन बी को माइनस कर दो। अब यूनिवर्सल है एक से लेके सिक्स, सिक्स तक, वन टू सिक्स आपको सारे एलिमेंट दिए हुए हैं, और यूनियन में क्या है वन से लेके फाइव तक। तो यूनिवर्सल में से यूनिवर्सल के सारे एलिमेंट लेना चाह रहा था मैं, लेकिन जो ए यूनियन बी के साथ कॉमन है वो हटा दो, मतलब वन टू फाइव हटा दो, इसमें सिर्फ और सिर्फ सिक्स आएगा। तो एलएचएस में आपके पास एक सिंगलटन सेट आ गया जो सिक्स को कंटेन कर रहा है। अच्छा, वेरीफाई करना है तो एलएचएस और आरएचएस दोनों इक्वल आने चाहिए। आरएचएस के लिए मुझे ए कॉम्प्लीमेंट चाहिए, फिर मुझे बी कॉम्प्लीमेंट चाहिए, इन दोनों का इंटरसेक्शन चाहिए। तो सबसे पहले काम करते हैं, पहले ए कॉम्प्लीमेंट निकाले। ए कॉम्प्लीमेंट मुझे क्या बोल रहा है? यूनिवर्सल माइनस ए, ठीक बात है, जिसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है यूनिवर्सल में से उसी सेट को आप माइनस कर दोगे। तो यूनिवर्सल वन टू सिक्स और ए आपका वन टू थ्री फोर, तो वन टू सिक्स में वन टू थ्री फोर हटा दो तो आपके पास बचेगा फाइव और सिक्स। सिमिलरली, सिमिलरली कॉमा लगा के मैं यहां पे बी कॉम्प्लीमेंट निकाल लूं, universal minus B, B complement means universal में से बी वाला सेट माइनस कर दो। तो अब यूनिवर्सल वन टू सिक्स है और ये थ्री फोर फाइव है, तो यूनिवर्सल में से थ्री फोर फाइव हटा दो तो बचा क्या, वन टू और सिक्स। क्लियर? अच्छा, जब आपके पास ए कॉम्प्लीमेंट निकाल लिया आपने, बी कॉम्प्लीमेंट निकाल लिया, ये किस लिए निकाल रहे थे? क्योंकि आरएचएस में मुझे इन दोनों कॉम्प्लीमेंट का इंटरसेक्शन चाहिए। ठीक है बच्चों, इंटरसेक्शन क्या था? इंटरसेक्शन क्या था? दोनों का कॉमन वाला पार्ट, दोनों का कॉमन वाला पार्ट। ए कॉम्प्लीमेंट फाइव और सिक्स है, बी कॉम्प्लीमेंट वन टू सिक्स है, दोनों में कॉमन क्या है बच्चों? सिक्स। और अब थोड़ा ध्यान से देखो आप, थोड़ा ध्यान से देखो, किसको देखोगे आप? एलएचएस को देखो। एलएचएस कितना आया था? सिंगलटन सेट सिक्स। आरएचएस कितना आया? अगेन सिक्स। देयरफॉर आप क्या बोलोगे? LHS is equal to RHS. That means आपके पास क्या आ गया? यहां लिख देता हूं मैं, ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट आपने क्या करा? A intersection, sorry A complement intersection B complement, यह आपने प्रूव कर दिया। समझ आया आपको? ठीक है, इसको वेरीफाई बोलते हैं। वेरीफाई क्यों बोलते हैं? क्योंकि सेट गिवन है, उन्हीं सेट्स को यूज करके हम वेरीफाई कर रहे हैं। एक होता है इसका प्रूफ, कि आपको एलिमेंट नहीं देगा, आपको प्रूव करना ही है कि वैलिड है, कैसे है ये वैलिड, वो हमें बात करनी है उसके बारे में। ठीक है, देखते हैं उसको भी आगे। इसका सेकंड पार्ट भी करके देख लेते हैं बच्चों। सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में आपको कह रहा है कि A intersection B complement equal to A complement union B complement.
सेकंड लॉ ये था ना कि पहले इंटरसेक्शन है वो यूनियन में इंटरचेंज हो जाएगा आपका। चलो अब कुछ चीजें इसमें हम इंस्टेंटली बता सकते हैं, जैसे कि अगर मैं ए Intersection बी की बात करूं तो ए और बी में कॉमन ही तो देखना है। इंटरसेक्शन मतलब कॉमन, ए में थ्री और फोर, बी में भी थ्री और फोर है, दोनों है। तो ए Intersection बी आपके पास आ गया थ्री और फोर। अच्छा, एलएचएस, एलएचएस में आपके पास क्या है, ए Intersection बी का कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालेंगे? यूनिवर्सल में से इसी को आप माइनस कर दो, जिसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है यूनिवर्सल में से बेटा उसी को माइनस कर दो। अब यूनिवर्सल था one two six, A Intersection B है थ्री और फोर, तो क्या मिला आपको थ्री और फोर हटाने के बाद वन टू फाइव और सिक्स। यूनिवर्सल में से मैंने ए Intersection बी के एलिमेंट हटा दिए। यही आपका कॉम्प्लीमेंट का कॉन्सेप्ट है, लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था हमने, है ना। चलो अब आरएचएस के लिए आपको ए कॉम्प्लीमेंट चाहिए और बी कॉम्प्लीमेंट चाहिए, जो कि ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं। ए कॉम्प्लीमेंट ए रहा, बी कॉम्प्लीमेंट ए रहा। तो आरएचएस के लिए इसमें इस बार हमें दोनों का यूनियन चाहिए। चलो बना लेते हैं, दो मिनट लगेंगे बस। ए कॉम्प्लीमेंट देखो भाई, ए कॉम्प्लीमेंट कितना है? ए कॉम्प्लीमेंट है फाइव और सिक्स। अच्छा बी कॉम्प्लीमेंट कितना है? वन टू सिक्स। दोनों के टोटल एलिमेंट ले लो। दोनों के टोटल एलिमेंट लेने का मतलब मैंने लिया वन टू फाइव, अच्छा सिक्स दो बार आ रहा है, लिखोगे तो एक ही बार, लिखोगे तो एक ही बार। तो L H S R H S पे फोकस करो। L H S one two five six, R H S one two five six. Therefore De-Morgan law का सेकंड लॉ, De-Morgan का सेकंड लॉ भी हमारे पास वैलिड है फॉर the given set. ठीक है बच्चों, तो ये अभी आपका बहुत इजी वाला पार्ट है। सेट मैंने इनिशियली मेंशन किया था आपको कि one of the easiest chapter है आपका इलेवेंथ क्लास का। तो De-Morgan's Law हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, उसकी हमने वेरिफिकेशन भी देख ली अगर हमें सेट गिवन है तो। इसके बाद, इसके बाद ये जो अब हम करने जा रहे हैं ये आपका इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मतलब टीचर्स का एक तरह से अगर सब्जेक्टिव एग्जाम है तो फेवरेट क्वेश्चन होता है ये कि प्रूव कर दो भाई, फोर मार्कर दोनों पार्ट दे देता है आपको कि प्रूव कर दो। तो प्रूव कैसे करते हैं बच्चों? अब मुझे एलिमेंट तो दिया नहीं हुआ, एलिमेंट तो गिवन नहीं है। तो इसके लिए ना, इसको समझने के लिए आप पहले ना कुछ टर्म्स पे ध्यान देना। आप टर्म्स क्या होगी मैं आपको यहाँ पे साइड में लिख के देता हूँ, यहाँ पे ये टर्म्स को याद रखना, इसे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ रेड से, ठीक है। अगर तो बच्चों ये साइन बिलोंग्स टू का आता है हमारे पास सेट्स के अंदर, अगर ये साइन बिलोंग्स टू का मैं यूज करूंगा, बिलोंग्स टू का साइन अगर मैं यूज करूंगा तो उस केस में अगर ये साइन बना, ये साइन किसका था? यूनियन का। इसका इंग्लिश में मीनिंग हम और लेते हैं कि ए या बी, ए और बी दोनों में से कोई एक भी हो सकता है। अगर इंटरसेक्शन लेते हो तो उसके लिए हम मीनिंग इसका एंड लेते हैं।
कि भाई ए और बी दोनों के एलिमेंट जो कॉमन है ना वो ही उठाने हैं। यूनियन में क्या होता है, ए में से ले लो या बी में से ले लो। इंटरसेक्शन में क्या है, जो दोनों में होना चाहिए, बोथ, तो पर्टिकुलरली ए एंड बी बोला जाता है। लेकिन अगर, लेकिन अगर ये साइन, अगर ये sign does not belongs to में चला गया तो यहां पे हम मीनिंग उल्टा ले लेते हैं। ये प्रूविंग के लिए बता रहा हूं मैं आपको, ये चीज अगर पकड़ ली तो बात खत्म। तो उसमें इस यूनियन को और मत लिखना आप, एंड कंसिडर करके चलना और इंटरसेक्शन को और लेके चलना। मतलब क्या करा कि बिलोंग्स टू को जब मैंने डज not belongs to में कन्वर्ट करा तो हमारा जो यूनियन का जो हम इंग्लिश में मीनिंग लेके चल रहे थे वो रिवर्स कर दिया, और की जगह एंड कर दिया, एंड की जगह और कर दिया। ठीक है, ये चीजें आपको लिखी रहेगी, अभी इसको हम यूज करेंगे तो आप समझना क्या मतलब है इसका, बहुत सिग्निफिकेंट है ये। अब देखो बात फिर से वही शुरू करते हैं कि एलिमेंट तो गिवन नहीं है, तो ऐसा है कि अगर मैं बात करता हूं ये ए है बी है, तो ए और बी में कुछ एलिमेंट होगा तो सही, कोई ना कोई एलिमेंट होगा तभी हम सेट की बात कर रहे हैं। एम्प्टी सेट तो बोला नहीं है उसने, ए और बी दो हम फाइनाइट नॉन एम्प्टी सेट लेके चल रहे हैं। ठीक है, फाइनाइट नॉन एम्प्टी सेट ले रहे हैं, तो ए का मैंने एक एलिमेंट ले लिया, मान लो एक्स ले लो, कोई भी एक एलिमेंट ले लो। ठीक है, तो अब एक्स ले रहे हो तो हम ना यहां से स्टार्ट करेंगे कि मेरे पास ना एक्स जो मैं एलिमेंट ले रहा हूं वो एलएचएस का जो सेट होगा ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट मैंने वहां से ले लिया। अब ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट जरा वेन डायग्राम में विजुअलाइज करो, ए यूनियन बी ये सारा था तो कॉम्प्लीमेंट ये सारा बाहर वाला, मतलब एक्स यहां पे कहीं पे पड़ा हुआ है, यहां पे कहीं पे पड़ा हुआ है, ए यूनियन बी के कॉम्प्लीमेंट में है वो। अच्छा, अगर ए यूनियन बी के कॉम्प्लीमेंट को एक्स बिलोंग कर रहा है, बात सुनना ध्यान से, अगर एक्स तुम्हारा ए यूनियन बी के कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग कर रहा है तो इसका मतलब एक्स ए यूनियन बी को तो बिल्कुल भी बिलोंग नहीं कर रहा। अभी मैंने बताया आपको एक्स कहां है, एक्स यहां पर है इस ए यूनियन बी के कॉम्प्लीमेंट में, मतलब ए और बी के सेट के बाहर, तो इसका मतलब एक्स ए और बी के यूनियन को बिलोंग नहीं कर रहा। अब देखो इसको ना, इसको हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, हम बोलेंगे एक्स जब ए यूनियन बी को बिलोंग नहीं कर रहा बच्चों तो एक्स ए को भी बिलोंग नहीं करेगा और एक्स बी को भी बिलोंग नहीं करेगा। लेकिन यहां पे यूनियन को, यूनियन को हम और के नाम से जानते हैं, लेकिन कब, जब बिलोंग्स टू यूज हो रहा है। देखो मैंने बताया था ना, यहां पे बिलोंग्स टू अपने आप इन्वॉल्व हो गया। अगर बिलोंग्स टू होगा तो यूनियन को और होगा, और डज not belongs to है तो यूनियन के लिए हम एंड लेते हैं। तो यहां पे डज not belongs to है तो यूनियन के लिए आप एंड लिखोगे। मैं यहां पे आपको बता रहा हूं, ये चीज इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब, अब जरा फिर से थ्योरी पे ही चल रहे हैं, वैल्यू तो है ही नहीं हमारे पास। एक्स ए को बिलोंग नहीं कर रहा, अगर एक्स ए सेट को बिलोंग नहीं कर रहा, मान लो एक्स ये ए सेट था, एक्स ए सेट को बिलोंग नहीं कर रहा है, इसका मतलब एक्स कहां पे है, यहां पर बाहर है, और बाहर के पार्ट को हम क्या बोलेंगे, ए कॉम्प्लीमेंट, मतलब एक्स किसको बिलोंग कर रहा है, ए कॉम्प्लीमेंट को। लो बच्चों, एंड एक्स बी को बिलोंग नहीं कर रहा, तो एक्स किसको बिलोंग करेगा, बी के कॉम्प्लीमेंट को। ठीक है, डज not belongs to को बिलोंग्स टू में कन्वर्ट करा तो एक ही तरीका है कि अगर ए को बिलोंग नहीं कर रहा तो बच्चों ए कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग करेगा, बाहर के पार्ट को बिलोंग करेगा। अच्छा, इसके बाद एक्स बिलोंग्स टू, जैसे यहां पे था ना कि डज not belongs to हमने दोनों जगह डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था, ऐसे ये बिलोंग्स टू डिस्ट्रीब्यूटेड है, कॉमन ले लिया तो क्या आ गया, A complement and B complement. अच्छा जी, X belongs to A complement, अच्छा एंड देखो अगर बिलोंग्स टू है बच्चों, बिलोंग्स टू, तो बिलोंग्स टू के लिए एंड का क्या मतलब है, इंटरसेक्शन। अब, अब दिमाग से जरा काम लो, छोटी सी बात सुनो, एक्स इसको बिलोंग कर रहा है, मतलब एक्स एक एलिमेंट ले लिया, कुछ भी हो सकता है वो, इस ए यूनियन बी के कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग कर रहा है, कह रहा है वही वाला एक्स तुमने अभी अभी प्रूव कर दिया कि वो A complement intersection B complement को भी बिलोंग कर रहा है, मतलब एलिमेंट सेम है दोनों के अंदर, और जब दोनों के अंदर एलिमेंट सेम होते हैं तो बच्चों वो कौन से सेट होते हैं, इक्वल सेट। वो कौन से सेट होते हैं, इक्वल सेट। तो हम इसको बिना कोई कहानी लिखे आप बता सकते हो कि मैंने जो एक्स एलिमेंट ऊपर वाले सेट के अंदर लिया था वही एलिमेंट नीचे वाले सेट में आ गया। अरे तो एलिमेंट सेम है दोनों सेट्स में, तो भाई ये दोनों सेट इक्वल सेट है। क्लियर? तो ये De-Morgan's Law का जो प्रूफ है, बच्चों को जनरली डाउट रहता है इनका। मैंने ये जो चीजें आपको टर्मिनोलॉजी जो बताई है इसको आप ध्यान रखो, सिंबल्स को ध्यान रखो, बिलोंग्स टू में क्या लगाना है, डज not belongs to में क्या लगाना है, तो बहुत ईजी है ये, बहुत ईजी है। प्रूफ आप देख ही सकते हो कितना ईजी था ये। अच्छा एक और कर लेते हैं, इसका सेकंड वाला प्रूफ कर लेते हैं तो आपको कमांड बैठ जाएगी आपका, है ना, टॉपिक क्लियर हो जाएगा पूरी तरह से। सेम वर्किंग, यहां पे मैंने फिर से एक्स लिया, एक्स एल एच एस को बिलोंग करवा दिया, मतलब वो कह रहा है ए इंटरसेक्शन बी के कॉम्प्लीमेंट को एक्स बिलोंग कर रहा है, एक्स इस कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग कर रहा है। तो देखो होता क्या, जब बिलोंग करता है तो आप डज not belong to के बारे में सोचो, अच्छा डज not belong to था तो बिलोंग टू के बारे में सोचना शुरू करो, सिर्फ यही तो प्रोसेस है इसमें। तो यहां पे जब बिलोंग्स टू की बात आ गई तो मैं क्या सोच रहा हूं कि भाई एक्स किसको बिलोंग नहीं करेगा, हम बोलेंगे ए इंटरसेक्शन बी को नहीं करेगा, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट को तो कर रहा है, अगर उसके कॉम्प्लीमेंट को कर रहा है तो किसको बिलोंग नहीं करेगा, नॉर्मल सेट को। अच्छा फिर does not belongs to distribute करूं, does not belongs to distribute करूं, लो कर दिया। ये, ये साइन जो था देखो जरा ध्यान से, डज not belongs to जब डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है तो ये इंटरसेक्शन क्या डिनोट करता है, डज not belongs to में इंटरसेक्शन क्या डिनोट करता है, और। यहां पे क्या लिख दोगे तुम, और। ये चीजें अगर पकड़ में आ गई तो दिक्कत ही क्या, ये ही कंफ्यूजन होती है बच्चों को, क्योंकि डज not belongs to में वो जो मीनिंग है बिल्कुल रिवर्स हो गया उसका, ठीक है, मीनिंग उसका रिवर्स हो गया। अब मैंने क्या बोला था, डज not belongs to है तो बिलोंग्स टू के बारे में सोचो। अगर ये ए को बिलोंग नहीं कर रहा तो भाई किसको बिलोंग करेगा, ए कॉम्प्लीमेंट, और ये किसको बिलोंग करेगा, बी कॉम्प्लीमेंट, ठीक। अब फिर belong to, does not belongs to जैसे डिस्ट्रीब्यूट किया था बिलोंग्स टू वैसे कॉमन ले लो, सेम तो स्टेप्स है आपके, ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट, और बिलोंग्स टू के अंदर, बिलोंग्स टू के अंदर और के लिए क्या सिंबल लेते हो आप, बिलोंग्स टू के अंदर और के लिए क्या सिंबल लेते हो, यूनियन। देखना जरा, एक्स किसको बिलोंग करवाया था आपने, इस सेट को, एक्स इसको भी बिलोंग कर रहा है, मतलब ये दोनों सेट आपस में इक्वल सेट्स है। तो आपने इसका De-Morgan's Law का जो सेकंड De-Morgan's Law सेकंड वाला जो केस था वो भी आपने प्रूव कर दिया, लो हेंस प्रूव्ड। तो मैंने आपको वेरिफिकेशन सिखाई सेट जब गिवन थे, मैंने आपको प्रूफ करने सिखा दिए जब कुछ एलिमेंट गिवन भी नहीं थे, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लास्ट लेक्चर में सिर्फ हमने इसका इंट्रोडक्शन लिया था जब हम कॉम्प्लीमेंट की प्रॉपर्टीज पढ़ रहे थे, अभी हमने डिटेल में इसको डिस्कस कर लिया, ठीक है। चलो अब ये आपका लास्ट टॉपिक है बच्चों सेट्स के अंदर, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको सीबीएसई का सारा पढ़ा दिया, अगर ये लेक्चर एंड तक आप देखते हो तो सीबीएसई का आपका सारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। इसके अलावा आपके कॉम्पिटिटिव में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट और पूछा जाता है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मतलब क्वेश्चंस के लेवल थोड़ा इंक्रीज हो जाता है। तो मैं एक लेक्चर आपको छोटा सा लेक्चर एक्स्ट्रा क्वेश्चंस का एक और दे दूँगा, ठीक है। तो वैसे सेट थ्योरी वाइज आज कंप्लीट होने वाला आपका। चलो ए और बी दो फाइनाइट सेट है, जब भी फाइनाइट सेट बोलेगा आप इस तरह से ओवरलैपिंग सर्कल बना दिया करो। अच्छा, और रेक्टेंगल आपका यूनिवर्सल सेट रिप्रेजेंट करता है। अच्छा, यहाँ पे प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में हम दो फॉर्मूले सीखेंगे। पहला फॉर्मूला आपको बोलता है कि अगर आप ए यूनियन बी की बात करते हो, ए यूनियन बी मतलब ए के अंदर और बी के अंदर मिला के कितने एलिमेंट है, नंबर, नंबर ऑफ एलिमेंट्स, मतलब इसका कार्डिनल नंबर कितना है, मतलब इसका ऑर्डर कितना है, कार्डिनल नंबर बोलो या ऑर्डर ऑफ अ सेट बोलो, एक ही बात है बच्चों। कार्डिनल नंबर या ऑर्डर ऑफ अ सेट बोलो, एक ही बात है, दोनों का मतलब एक ही होता है कि number of elements in the given set. तो ए यूनियन बी के अंदर कितने एलिमेंट हो गए, तो उसका एक फॉर्मूला है प्यारा सा, ये याद कर लेना। आगे का सारा टॉपिक इन दो फॉर्मूलों पे बेस्ड है, एक अभी लिख रहा हूं, एक अगले पेज पे आएगा आपका। ये number of elements in set A, number of element in set B minus number of element in set of A intersection B. अच्छा, इसका प्रूफ मांग लेता कभी कभार वो, तो उसको समझने के लिए हम क्या करेंगे, देखो ये वाला पार्ट तो कोई डाउट ही नहीं है आपको कि ए Intersection बी है, कॉमन वाला पार्ट, ये वाला पार्ट तो सारा आपका ए Intersection बी है। अब ये वाला पार्ट क्या है बच्चों, A minus B, A minus B difference of two set. A minus B का मतलब क्या था, ए का सारा लूँगा मैं पार्ट, लेकिन जो बी के अंदर कॉमन आ रहा है वो नहीं लेना। ए माइनस बी का मतलब क्या बात कर रहे हो आप, ए माइनस बी में आप सिर्फ ये वाला पार्ट ले रहे हो, सिर्फ ये वाला पार्ट, ये ये ए माइनस बी है। अच्छा बी माइनस ए की अगर आप बात करते हो तो बी माइनस आप ए में ये वाला पार्ट ले रहे हो सिर्फ, उसमें सिर्फ प्योरली बी का पार्ट होगा, ठीक है, क्योंकि आपको याद होगा ना, आपको याद होगा कि ये पूरा सेट, ये पूरा सेट ए सेट था, ये पूरा सेट, तो ए माइनस बी सिर्फ इतना वाला पार्ट हो गया जो पर्पल से हमने किया। अच्छा ये पूरा सेट बी सेट था, पूरा सर्कल, तो बी माइनस ए वाला सिर्फ ये वाला पार्ट है। तो अगर मैं बात तुमसे पूछूं कि भाई ए यूनियन बी मतलब ए और बी मिला के कितने एलिमेंट बनेंगे, देखो बहुत बढ़िया चीज है ये, समझ आएगा आपको। आपने क्या करा भाई, इसका ना एल एच एस लिया, एल एच एस लिया, आपने लिखा नंबर ऑफ एलिमेंट मुझे पता करने हैं ए यूनियन बी में, कोई डाउट ही नहीं है, ए यूनियन बी में मुझे नंबर ऑफ एलिमेंट पता करने हैं। तो मैंने बोला यार ए यूनियन बी मतलब पूरे जो दो सर्कल है तीन पार्ट्स में डिवाइड होते हुए दिख रहे हैं मुझे, एक ए माइनस बी मतलब ए माइनस बी के एलिमेंट ले लो, एक A intersection बी, ठीक है, और आगे वाला number of elements in B minus A. कह रहा है इन तीनों सेट के एलिमेंट्स को मिला के तीन अलग-अलग, देखो एकदम अलग-अलग तीन रीजन दिख रहे हैं ना, एक ए माइनस बी ये हो गया, ये A intersection बी हो गया, ये बी माइनस ए हो गया, तीनों को मिला के यूनियन मिल रहा है मुझे। अच्छा इससे ये कहा प्रूफ हुआ, ये तो प्रूफ नहीं हुआ। तो इसमें बच्चों हम क्या कर रहे हैं, अब एक मेजर स्टेप इसमें आपको मैं अप्लाई करके दे रहा हूं। मैं कह रहा हूं आपको कि बच्चों आप ना A intersection बी, क्योंकि देखो इंटरसेक्शन आपका एक बार है लेकिन वो प्लस में है, वो आपका प्लस में है, तो प्लस की रिक्वायरमेंट मेरे को नहीं है। मैंने क्या किया, एक बार A intersection बी का नंबर प्लस कर दिया और एक बार ये माइनस कर दिया, क्योंकि मेरी प्राइम रिक्वायरमेंट ना ये है, ये मेरे पास क्वेश्चन में चाहिए आरएचएस में। चलो अब इसको जरा हम कंबाइन करते हैं, कंबाइन करेंगे। देखो अगर, अगर बच्चों एक मिनट, अगर बच्चों मैं A minus B, A minus B और A intersection बी इन दोनों के एलिमेंट्स को जोड़ दूं और यहां पर मैं बी माइनस ए और A intersection बी के एलिमेंट्स को जोड़ दूं और ये एज it is नीचे आ गया। ध्यान से देखो मैंने क्या किया, इन दोनों को जोड़ दिया, मैंने क्या किया, इन दोनों को ग्रुप कर दिया एक तरह से, और लास्ट वाला यहां पे ऐसे लिख दिया। अब यहां पे देखना ए माइनस बी के एलिमेंट और A intersection बी के एलिमेंट मिला के क्या बन रहा है पूरा सेट ए। एक बार करो वहां पे ध्यान दो, ए माइनस बी मतलब ये वाला पार्ट, सिर्फ ये वाला पार्ट। अच्छा A intersection बी ये, अरे तो भाई पूरा क्या बन गया ये गोला ए का, ये क्या आ गया number of elements in set A. Similarly इधर देखना बी माइनस ए का ये सारा पार्ट था, A intersection बी ये है, दोनों मिलके क्या बन रहे हैं बी वाला सर्कल, तो ये क्या बन गया बी वाला सर्कल।
और ए इंटरसेक्शन बी आपके सामने दिख रहा है आपको। तो बच्चों ये जो फॉर्मूला हमने प्रूव किया है इसको प्लीज याद कर लो, आगे बहुत यूज होने वाला है, ये बहुत ज्यादा यूज होने वाला है, ठीक है। तो ये समझ आया, क्लियर हो गया। तो ये अभी हमने दो फाइनाइट सेट पे बात की है, इससे आगे तीन फाइनाइट सेट पे बात करेंगे। अच्छा, तीन फाइनाइट सेट का जो मतलब वेन डायग्राम है वो मैं अभी क्लास के स्टार्टिंग में भी दे चुका हूं आपको। इस तरह से तीन ओवरलैपिंग सर्कल आप बना देते हो, ठीक है। अच्छा, universal set again represented by rectangle. इसका जो फॉर्मूला बनता है बच्चों, एक छोटा सा प्यारा सा फॉर्मूला आपका, number of elements in A plus number of elements in B plus number of elements in C. अरे पिछली बार दो सेट थे तो उनके एलिमेंट प्लस किए थे ना, ए के नंबर ऑफ एलिमेंट्स फिर बी के नंबर ऑफ एलिमेंट प्लस कर रहे थे। इस बार तीन सेट है तो तीनों के नंबर ऑफ एलिमेंट प्लस करोगे, और फिर उन दो का इंटरसेक्शन माइनस हुआ था, तो इस बार क्या होगा, पेयर वाइज पहले ए और बी का इंटरसेक्शन माइनस किया, फिर बी और सी का इंटरसेक्शन माइनस होगा, फिर सी और ए का इंटरसेक्शन माइनस होगा, ये तो रुक ही नहीं रहा, प्लस प्लस फाइनली कह रहे जो तीनों का कॉमन पार्ट है ना, तीनों का, ये वाला तीनों का कॉमन पार्ट है, कह रहा वो प्लस होगा। अच्छा वही बात है, इसका प्रूफ जब तक ना मिले तब तक तो मजा नहीं आएगा। अच्छा ये फोर मार्कर में इसका प्रूफ आ जाता है कई बार, मतलब आज की क्लास आपकी स्कूल एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पेपर में जो क्वेश्चन आते हैं जनरली इसी से आते हैं, या तो सबसेट से आएंगे, ऑपरेशन ऑन सेट से क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है, आपके सबसेट से आते हैं। अदरवाइज फिर ये जो हम आज पढ़ रहे हैं प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, वेन डायग्राम को यूज करके ऑपरेशन यूनियन इंटरसेक्शन तो बात हो ही रही है ना इनकी, तो मेन ये चीजें पेपर में आती है। तो इसका प्रूफ अगर बच्चों आपको करना है, हमने फिर वही सेम इसका प्रूफ अगर मुझे करना है तो मैंने क्या किया, तीनों का यूनियन कंसिडर कर लिया एलएचएस में। अच्छा फिर, फिर इसके अंदर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट हमने लगाया। मैंने कहा यार एक काम क्यों नहीं करते यार, तुम बी यूनियन सी को डी ले लो, ये कर लो तुम, क्योंकि तीन तीन सेट दिक्कत कर रहे हैं, दो सेट के बारे में तो हम पढ़ चुके हैं ना। तो कहता चलो ठीक है, हमने क्या किया, A union B union C को डी ले लिया। यार दो का यूनियन तो पढ़ लिया तुमने, वो तो लगा सकते हो, वो फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। चलो number of elements in A plus number of elements in D minus क्या था, ए और डी का इंटरसेक्शन। ठीक है, मजा आया, आपने जो पढ़ लिया वो ही तो लगाया। अब ज्यादा वेट मत करो, जो डी लेट किया था वापस सब्स्टिट्यूट कर दो, ठीक है, सब्स्टिट्यूट कर दो तो देखते हैं क्या बेनिफिट होता है हमें। यहां पे डी की जगह मैंने क्या किया, बी यूनियन सी सब्स्टिट्यूट कर दिया। यहां पे भी करोगे ए इंटरसेक्शन ब्रैकेट लगा के B union C, B union C, ठीक है।
अब बी यूनियन सी फिर से दो सेट का यूनियन दिख रहा है, दोबारा लगा दो फॉर्मूला, दोबारा लगा दो, आपको चीज जो रिजल्ट आपको चाहिए वो आता हुआ दिखेगा। बी यूनियन सी क्या था, number of element in set B, number of element in set C minus number of element in set B intersection C. क्या कहते हो? अभी मैंने क्या किया, इसको एक्सपेंड किया, इसको एक्सपेंड करने की बारी अभी दूर की है। इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ जो हमने लास्ट क्लास में देखा था वो लगाए पहले, है ना, फॉर्मूला तो बाद की बात है। यहां पे मुझे जो दिख रहा है, मुझे दिख रहा है ए बी के साथ इंटरसेक्शन देगा, फिर ए सी के साथ भी इंटरसेक्शन में जाएगा और बीच में यूनियन है। ए बी के साथ इंटरसेक्शन देगा, ए सी के साथ इंटरसेक्शन देगा और बीच में क्या आ रहा है, यूनियन। बोलो क्लियर हुआ? अब जिसमें कुछ वर्किंग नहीं बची उसे तो एज it is पहले लिख देते हैं। चलो इसका तो कुछ भी नहीं होना, ये तो आप ऐसे लिख दो, इसका कुछ नहीं होना। अब इसका कुछ होगा, इसमें ये एक सिंगल सेट एज्यूम करो, ये एक सिंगल सेट एज्यूम करो, फिर से अगर मैं इसको ए ले लूं, इसको बी ले लूं, ए यूनियन बी फिर से लगता हुआ दिख रहा है यहाँ पे। फाइनल स्टेप, फाइनल स्टेप यहां माइनस है तो ब्रैकेट लगा दिया। अब मैं क्या कर रहा हूं यहाँ पे, number of elements in A, ये मेरा पूरा ए एज्यूम कर लिया मैंने, plus number of elements in B, ये पूरा बी ले लिया, minus number of elements in A intersection B, A intersection B. देखो पहले ये पूरा ए लिया, फिर इंटरसेक्शन, फिर ये पूरा बी ले लिया। लो बच्चों क्या समझ आया आपको? Number of element in A intersection B लिखा, plus number of element in A intersection C लिखा, minus number of element in ये इंटरसेक्शन ये। अरे वही लगाया ना, ए यूनियन बी का इंटरसेक्शन लगा लिया, मतलब इसको ऐसे एज्यूम कर लो अगर नहीं समझ आ रहा तो। एक्स यूनियन वाई क्या होता है, X plus Y minus N X intersection Y. यार इसको तुम एक्स ले लो, ठीक है, इसको तुम एक्स ले लो, इसको यूनियन, इसको वाई ले लो, देख लो ऊपर वाला फॉर्मूला लग रहा है, क्या कहते हो, आपका ऊपर वाला फॉर्मूला लग रहा है। देखो number of element in X ये हो गया, plus number of element in Y minus number of element in X intersection Y. अब इस पे जरा ध्यान देना, वो कह रहा है A intersection B intersection A intersection C. अरे ए दो बार आ रहा है कॉमन में, अब कॉमन में अगर ए दो बार आ रहा है तो कोई उसकी सिग्निफिकेंस थोड़ी है, रहेगा तो वो एक ही ए। ए और ए में कॉमन क्या था याद करो, आइडेम्पोटेंट लॉ बताया था। ए इंटरसेक्शन ए क्या था, ए इटसेल्फ। तो यहां पे फाइनली आपका रिजल्ट आपके सामने है, ये तो सेम एज ए कॉपी कर देंगे हम, इनमें तो कोई वर्किंग बची नहीं है। वर्किंग कहां पे बची है, ये minus N A intersection B minus N A intersection C, ये माइनस हो गया, ये माइनस हो गया, माइनस माइनस प्लस, और यहाँ लिख दिया मैंने A intersection B intersection C, A दो बार था, ए की बार लिख दिया आइडेम्पोटेंट लॉ लगा के। आइडेम्पोटेंट लॉ लास्ट क्लास में पढ़ा था, A intersection A is equal to A, A union A is equal to A, idempotent law. Result आपका सामने है, ठीक है। यही प्रूव करना था, यही प्रूव करना था। ये दोनों result, result one result two practical applications है, ये आपको टिप्स पे होने चाहिए, तो आप इसके आगे क्वेश्चंस बहुत आराम से कर पाओगे। अब ये देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है, कितना सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ आपको इंटरप्रेट करना आना चाहिए। आपको कह रहा है एक्स और वाई दो सेट है जिसमें X union Y has 40 elements, तो इसको कैसे लिखोगे बच्चों आप? इंस्टेंटली क्वेश्चन खत्म, शुरू होते ही कह रहा है number of elements in X union Y is 40, सिर्फ नोटेशन है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स को एन से डिनोट करोगे। अच्छा एक्स में कितने एलिमेंट्स हैं? 25 है। अच्छा वाई में कितने एलिमेंट्स हैं? 24 है। क्या मजाक है ये, कह रहा बताओ कितने इंटरसेक्शन में होंगे, फॉर्मूला लगा दो। अब एक सिंपल सी बात है, चार चीजें अगर फॉर्मूले में है उसमें से तीन दे दी तो भाई फोर्थ हम क्यों नहीं निकाल पाएँगे क्या? हम ये नहीं निकाल पाएँगे क्या? सिंपल, आप यहाँ पे 40 रखोगे, यहाँ पर 25 रखोगे, यहाँ पर 24 रखोगे, इसे मान लो आपने x ले लिया, तो x को x minus का इसे इधर ले आए, 25 प्लस 24 49 हो गया, 40 उधर चला गया माइनस में, x की वैल्यू 9, मतलब इंटरसेक्शन में कितने एलिमेंट है बच्चों? 9 एलिमेंट है। बहुत ही मैंने बताया मजाक सा क्वेश्चन है ये, कुछ है ही नहीं इसमें। एप्लीकेशन फॉर्मूला समझ आया, वैल्यू रख दी, ठीक है। ये तो बहुत ज्यादा सिंपल है, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। हाँ यहाँ ये ठीक है, ये भी हो जाएगा, ए पार्ट तो हो ही जाएगा, बी और सी पे ध्यान ज्यादा देंगे। ए पार्ट में आपको बता देता हूँ, देखो इस बार आपको इंटरप्रेट करने की भी नीड नहीं है। Number of element in set A दिए, number of element in set B दे दिए, यहाँ पे यूनियन के नंबर ऑफ एलिमेंट दे दिए, इंटरसेक्शन पूछ रहा पहले, तो आपने बड़ी खुशी खुशी फॉर्मूला अप्लाई करना शुरू कर दिया। मतलब ऐसी चीजें देख के तो दिक्कत है ही नहीं ना बिल्कुल भी, आप लगा ही दोगे। ए यूनियन बी की वैल्यू भाई 26 है, ए की कितनी है 12 है, बी की कितनी है 19 है। इंटरसेक्शन मुझे कैलकुलेट करना है, चलो करते हैं। इंटरसेक्शन माइनस में है, उसको इधर बुला लो। यहां पे कितना हो गया 12 और 19 आपका हो गया 31, और 26 इधर आ गया माइनस में, तो इंटरसेक्शन की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों 5, 5 आ गई। मतलब एक ही चीज दो बार हमने अप्लाई कर दी। इसको देखते हैं ए माइनस बी। अब ए माइनस बी वाला कॉन्सेप्ट समझने की बात है बच्चों, हमने क्या किया यहाँ पे, ये ए है ये बी है, ए माइनस बी डिनोट क्या करता है वेन डायग्राम में? ए माइनस बी डिनोट क्या करता है? ये वाला पार्ट, सिर्फ ये वाला पार्ट, मानते हो? ए माइनस बी का मतलब सिर्फ ए, बी नहीं आना चाहिए उसमें। तो इसका फॉर्मूला क्या बन रहा है? इसका फॉर्मूला क्या बन रहा है? कह रहे हैं यार ए माइनस बी अगर तुम्हें निकालना है ना, तो कह रहे तुम पूरा सर्कल ले लो ए का, तुम पूरा सर्कल ले लो ए का, उसमें से कह रहे हैं ये वाला इंटरसेक्शन वाला पार्ट हटा दो ना, ये लो, इसमें इंटरसेक्शन वाला पार्ट आप हटा दो। नहीं समझ आया यार? ए ए है, बी ए है, अगर मैं ए का पूरा रीजन ले रहा हूं, उसमें से ये वाला पार्ट अगर मैं हटा दूं तो अपने आप ए माइनस बी का नहीं बचेगा। ये लॉजिक लगा लो। और इंटरसेक्शन इसलिए इसने हमें यहां पे निकलवाया था, अब उसके बाद तो बचा ही कुछ नहीं है। आप number of element in A देखोगे 12 है, इंटरसेक्शन में कितने निकाल लिया आपने? 5 निकाल लिए, लो भाई 7 आ गया। Number of element in A minus B 7 आ गया। बी माइनस ए अब आप बताओगे, सोचो क्या बनेगा फॉर्मूला, सोचो, लगाओ दिमाग। बी माइनस ए का फॉर्मूला क्या बन सकता है? अरे भाई बी के एलिमेंट चाहिए तो बी का गोला ले लो, बी का सर्कल लो, उसमें से ए के साथ जो कॉमन है मतलब इंटरसेक्शनल पार्ट वो माइनस कर दो। ए माइनस बी में ए के सर्कल में से ए इंटरसेक्शन बी माइनस कर दो, बी माइनस ए में बी के सर्कल में से फिर से इंटरसेक्शन माइनस कर दो। कुछ भी तो नहीं है, बहुत बेसिक बेसिक चीजें हैं, एक बार सुनी ध्यान रखने वाली बात है, ठीक है। कॉन्सेप्ट वाइज तो बहुत ईजी है। बी के अंदर 19 एलिमेंट है और उसमें 5 है, इंटरसेक्शन के 5 हमने निकाले थे, फाइनल आंसर इज 14। एक बार नजर मार लो आप, देख लो कोई डाउट है तो। अच्छा कोई डाउट हो तो आप कमेंट वगैरह में मुझे लिख के दे देना, मैं इसका ऑडियो नोट या फिर और एक्सप्लेनेटरी सॉल्यूशन आपको मेल कर दूंगा, उसमें आप अपनी ईमेल आईडी छोड़ देना, ठीक है। सिंपल सी बात, वैसे तो एक बार में समझ आ जानी चाहिए, इन केस कोई डाउट हो तो आप भेज सकते हो, ठीक है। पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। ये, ये, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट। एनसीईआरटी में नहीं है पर स्कूल एग्जाम में फिर भी दिखेगा आपको। स्कूल एग्जाम में टीचर पूछते हैं इसके बारे में काफी बार। क्वेश्चन पढ़ो, यू मतलब यूनिवर्सल सेट, अच्छा ना भी बोलता समझ जाना, यहां पे यू लिखा मतलब यूनिवर्सल सेट है, उसके अंदर कितने एलिमेंट है? 50 एलिमेंट्स है। ए में 24 है, बी में 30 एलिमेंट्स है। आपसे कह रहा है ग्रेटेस्ट वैल्यू बताओ ए यूनियन बी की। अरे भाई ए यूनियन बी का नंबर निकालना अभी अभी तो सीखा है, अब उसकी ग्रेटेस्ट वैल्यू क्या होगी? ग्रेटेस्ट वैल्यू क्या होगी? बहुत अच्छी चीज है, सुनते हैं जरा, सुनते हैं। तुम्हें मैंने कल बताया था, तुम्हें मैंने कल बताया था कि भाई ये यूनिवर्सल सेट है, ये ए और ये बी, ए यूनियन बी की अगर मैं बात करूं तो ये सारा, कोई डाउट नहीं है इसमें, ए यूनियन बी मतलब ये सारा। अच्छा एक और पॉसिबिलिटी लेते हैं, एक और पॉसिबिलिटी लेते हैं। कह रहा है अगर ये ऐसे होता, ऐसे भी तो बना सकते हैं, ए ये वाला और बी ये वाला, मतलब मैंने पूरे यूनिवर्सल सेट को ही ना दो सेट में डिवाइड कर दिया, पूरे को, कुछ खाली छोड़ा ही नहीं। कह रहा है अब अगर ए यूनियन बी आपसे पूछूं तो अब क्या होगी ए यूनियन बी? कह रहा है ये सारी। तो दोनों केसेस में एक चीज आपको समझ आ रही है, वो क्या कि ए यूनियन बी या तो यूनिवर्सल के सेट से कम होगी और इस केस में ए यूनियन बी या यूनिवर्सल सेट के बराबर होगी। भाई ए और बी मिला के यूनिवर्सल सेट बना रहे हैं, इसमें ए यूनियन बी मिला के भी यूनिवर्सल सेट से कम है। तो एक चीज मुझे क्लियर हो गई कि, कि एक मिनट, इसको ऐसे लिख दो, ऐसे लिख दो और इसको अब समझने की कोशिश करो दोबारा से कि जो यूनिवर्सल सेट है, ये, ये, ये उल्टा लिख दिया, सॉरी मैंने ये उल्टा लिख दिया, ए यूनियन बी जो है वो सबसेट है यूनिवर्सल सेट का, उल्टा लिख दिया था, ठीक है। सबसेट लेक्चर वन आना चाहिए, अगर आप लेक्चर थ्री की बात कर रहे हो तो लेक्चर वन टू रेगुलर रूटीन में देख के फिर इसको अटेम्प्ट करो, सबसेट बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। ए यूनियन बी यूनिवर्सल का सबसेट नहीं है, उसके एलिमेंट यूनिवर्सल के अंदर ही तो है। अच्छा ए यूनियन बी इस बार यूनिवर्सल के साथ इक्वल सेट है, तो ये इंप्रॉपर सबसेट का केस आ गया। अगर ए यूनियन बी इसका सबसेट है यूनिवर्सल का, तो कहता है ये क्या कहता है कि भाई इसके नंबर ऑफ एलिमेंट जो होगे वो यूनिवर्सल के जो नंबर ऑफ एलिमेंट होगे, कह रहे हैं या तो बराबर होगे या फिर कम ही तो होगे। ए यूनियन बी के एलिमेंट यूनिवर्सल से या तो कम होगे या इक्वल होगे। कम कब होगे इस केस में, यार ए यूनियन बी के एलिमेंट कम है, यूनिवर्सल के बहुत सारे बाहर के भी तो हो सकते हैं। अच्छा इसमें इक्वल आ गए। अब ए यूनियन बी का क्या फॉर्मूला पढ़ा है हमने? अच्छा एक मिनट, फॉर्मूला पढ़ने से पहले ही एक पार्ट तो हो भी गया। कैसे हो गया? तुम्हें कह रहा था यहां पे इसकी वैल्यू कितनी है, ये तो 50 है, तो कहता है ए यूनियन बी की वैल्यू 50 या उससे कम होगी, मतलब ग्रेटेस्ट वैल्यू कितनी है ए पार्ट। भाइयों और बहनों, greatest value, greatest value of A union B कितनी होगी? कह रहा 50, ज्यादा से ज्यादा 50 आ रही है ना, या तो उससे कम होगी या मैक्सिमम 50 होगी। ग्रेटेस्ट पूछिए, मैक्सिमम पूछ ले, ग्रेटेस्ट पूछ ले, समझ गए आप। तो ये कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा लीस्ट वैल्यू पूछ रहा है ए Intersection बी की, अब लीस्ट वैल्यू पूछ रहा है ए Intersection बी की, तो इसमें इंटरसेक्शन तो दिख ही नहीं रहा मुझे, लेकिन मैं इसी को यही से शुरू करूंगा। देखो बी पार्ट अगर वो मेरे से पूछ रहा है तो मैंने क्या किया, यही से बात करनी शुरू की। कहता है यार ए यूनियन बी तू तो 50 से कम है या बराबर है, अब ए यूनियन बी के बारे में बात हो तो गई हमारी, क्या होता है वो? N of A, number of element in A plus number of element in B minus number of element in A intersection B. अरे भाई फॉर्मूला याद अभी तो करा है, हम्म, दो तीन पेज ही तो हुआ है, फॉर्मूला याद हो चुका है। ए के एलिमेंट 24 लो, बी के एलिमेंट 30, इंटरसेक्शन, अरे यही तो बताना है, चलो खेलते रहो अभी और आगे। अब क्या बचा, 24 प्लस 30 54 हो गया, ये बन गया 54 minus N A intersection B less than equal to 50। क्या करा हमने, 54, 50 इधर लिया माइनस में और एन ए इंटरसेक्शन बी को इधर ट्रांसफर कर दिया हमने प्लस में। तो देयरफॉर फाइनली मुझे ये, ये कुछ ऐसे दिख रहा है ए इंटरसेक्शन बी। अच्छा जो वेरिएबल होता है ना वो हमेशा लेफ्ट साइड में होता है तो अच्छा लगता है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं N A intersection B is greater than equal to 4। अच्छा ये साइन क्या डिनोट कर रहा है कि ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू मिनिमम 4 है, 4 या उससे ज्यादा, तो लीस्ट वैल्यू जो इंटरसेक्शन की है वो 4 है और ग्रेटेस्ट वैल्यू जो है यूनियन की वो 50 है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल स्कूल एग्जाम में कभी ना कभी पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको एक बार सही से प्रैक्टिस कर लेना और कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना सबसेट वाले को, ठीक है। क्लियर हो गया, बड़े आगे। अब देखो छोटे छोटे क्वेश्चन है, छोटे छोटे क्वेश्चन है किस तरह से कि अपना लैंग्वेज को इंटरप्रेट करना आना चाहिए, आपको लैंग्वेज को समझना है फिर आगे करना है। कुछ चीजें मैं इसके बारे में लिखवाता हूं बच्चों। कहीं भी यूनियन, यूनियन अगर आपको दिखता है तो उसके ना कुछ वर्ड आप लिख लो कि यूनियन क्या डिनोट करता है, या तो और, और होगा तो आप समझ जाना यूनियन है। अच्छा अगर टोटल लिखा होगा तो समझ जाना यूनियन है, अगर ग्रुप लिखा होगा तो समझ जाना यूनियन है, एटलीस्ट लिखा होगा तो मतलब यूनियन है। मतलब इन चारों में से कोई भी वर्ड आ जाए इस तरह से स्टेटमेंट में, आप समझ जाना यूनियन की बात कर रहे हैं। अच्छा ये साइन किसका है, इंटरसेक्शन का, इंटरसेक्शन का क्वेश्चन अभी पढ़ेंगे, मैं आपको जो बता रहा हूं इस पे ध्यान दो। कह रहा है अगर क्वेश्चन में एंड लिखा हो, ए एंड बी, बोथ लिखा हो, both A and B, simultaneously लिखा हो ए एंड बी, जैसे एंड तो देखो हर बार आ ही रहा है, पर ये वर्ड आपके क्या डिनोट करेंगे, कॉमन, ए और बी दोनों का पार्ट लेना मुझे, ठीक है। तो ये प्लीज आप नोट डाउन कर लेना, ये काम आएगा आपका, ठीक है। एक्सरसाइज 1.6 अगर आप एनसीईआरटी को उठाओगे इंस्टेंटली ये वर्ड पकड़ लो, सारे क्वेश्चन हवा में हो जाएंगे, ठीक है। कैलकुलेशन बस कर लेना हवा में, बाकी तो हो ही जाएगा। क्वेश्चन 7 का solution. In a class of 40 students, 24 like to play guitar and 25 like to play piano, ठीक है। दो चीजों के बारे में बात हो रही है, गिटार और पियानो। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं आगे। If each student likes at least one of the musical instrument then how many like to play both piano and guitar. देखो जब इतना बड़ा क्वेश्चन ऐसे आ रहा है तो पहले ना चीजों को सेट की नोटेशन में लिखना शुरू करो कि भाई पहले ए ले लो, ए क्या है, Let A, let A is equal to, ठीक है, students, students who like to play, पहले क्या लिखा है, who like to play guitar. चलो अच्छा बी देखो, बी में क्या है आपके पास, students who like to play piano, piano वाले आ गए, गिटार पियानो दो हमने चीजें लेट कर ली। अब इनको वैल्यू वाइज लिखना शुरू करो। कह रहे ए में, ए कितने स्टूडेंट है जो सिर्फ गिटार प्ले कर रहे हैं, 24। एक बार रीड करो, दोबारा पढ़ लो, 24 लाइक टू प्ले गिटार। कितने स्टूडेंट है जो पियानो को प्ले कर रहे हैं, 25, 25, ठीक है, क्लियर हो गया। अच्छा, in a class of 40 students, ये क्या हो गया, तो टोटल वैल्यू दे दी, और टोटल मैंने आपको क्या बोला है, यूनियन, मतलब आपको एन ए यूनियन बी दे दिया, ठीक है, आपको एन ए यूनियन बी दे दिया। पूछा क्या, both piano and guitar, how many like to play both piano and guitar, और बोथ के लिए क्या था, इंटरसेक्शन। इनडायरेक्टली क्या पूछ रहा है आपसे, इंटरसेक्शन, बता दो भाई। अरे अब तो कर चुके हैं हम, फॉर्मूला लगाओ, इंटरसेक्शन मिल गया, फॉर्मूला लगा लो, एन ए यूनियन बी हो जाएगा ना ये तो, इसमें कुछ है ही नहीं, ए प्लस बी, मतलब बहुत अच्छा लगता है जब 4 में से 3 वैल्यू दे दी, चौथी वैल्यू पूछ रहा है, बचा ही क्या इसमें। ए यूनियन बी कितना है, 40, ए कितना था 24, ये कितना है 25। अरे सेम कैलकुलेशन अभी की थी, 9 आ रहा है, बड़े आगे, ये आपका 9 आ गया आंसर, लो ठीक है, 24 प्लस 25 49, 49 माइनस 49 आ गया। कितने बंदे both piano and guitar play कर रहे हैं, 9 people like to play both piano and guitar. Done, easy था, लैंग्वेज को समझो बस, ठीक है, लैंग्वेज को समझो, क्वेश्चन बहुत इजी है। लो दो तीन क्वेश्चन हो रहे हैं, सारे क्वेश्चन समझ लो, एक तरह के, एक तरह नहीं डिफरेंट तरह के क्वेश्चन है सारे समझ लो, तो आपके एनसीईआरटी तो ऐसे ही हो जाएगी, बाकी अगर कोई रेफरेंस बुक उठाओगे तो वो क्वेश्चन भी मैं सारे अभी कवर कर ही रहा हूँ आपके साथ। चलो, in a class 11th of certain school there are 30 students in maths. इतना ही पढ़ के ना मैं तो शुरू कर रहा हूँ। ये लो बच्चों, एक काम करते हैं, शुरू करते हैं, और इसमें देख लो, ठीक है, इतनी जगह है हमारे पास। तो मेरे पास मुझे कहता है कि भाई कितने स्टूडेंट्स हैं मैथ्स में, मैं पूरी स्टेटमेंट नहीं लिख रहा, दो पार्ट है क्योंकि, तो आप पूरा लिखोगे जब क्वेश्चन आएगा, number of students who opted maths, who opted maths या number of students in mathematics class, आप कितने बोल रहे हो, 30 स्टूडेंट्स है भाई। अच्छा, number of students who study bio, bio वाले 20 स्टूडेंट है स्कूल में, ये भी ठीक है। कह रहा नंबर ऑफ स्टूडेंट बताओ जो मैथ्स और बायो दोनों में हो, मैथ्स और बायो दोनों में हो। अच्छा होता है ना ऐसे पीसीएमबी वाले, तो उसमें क्या होता है, दोनों क्लासेस अगर देखो सेम टाइम पे होगी तो मैथ्स पढ़ेंगे बायो पढ़ेंगे, दोनों क्लासेस वो एक साथ पढ़ सकते हैं क्या? या तो वो मैथ्स पढ़ पाएगा या बायो पढ़ पाएगा, दोनों क्लासेस एक टाइम पे नहीं होनी चाहिए। तो उस केस में अगर ए पार्ट में, ए पार्ट में मुझे कह रहा है दोनों classes are conducted at the same time, अरे तो फिर मैथ्स और बायो दोनों जो एक साथ पढ़ पाएँगे ऐसे कितना बच्चे हैं? अरे जीरो। ये कौन सी पॉसिबल बात है कि एक बच्चे ने मैथ्स भी लिया बायो भी लिया और तुम कह रहे हो दोनों क्लासेस लग रही है एक ही टाइम पे फोर टू फाइव, अब दोनों सब्जेक्ट पढ़ के दिखाओ, अरे कैसे पढ़ोगे, कोई एक ही पढ़ सकते हो। तो इंटरसेक्शन में तो क्या होता है, जो दोनों हो वो हो लेंगे ना हम, तो इसमें जीरो हो जाएगा अगर सेम टाइम पे क्लास कंडक्ट हो रही है। तो अब तुमसे क्या पूछा है, मुझे वो बच्चे बताओ जो मैथ्स और बायो में हो, वर्ड पकड़ो, और का मतलब क्या है, मैथ्स और बायो, क्या सिखाया था अभी, मैथ्स यूनियन बायो, फॉर्मूला लगाओ, क्या है formula, M plus B minus में इंटरसेक्शन बी, लो इसकी वैल्यू कितनी है, thirty plus twenty minus zero, total is fifty, answer आ गया। फिफ्टी स्टूडेंट्स है जो या तो मैथ्स पढ़ेंगे या बायो पढ़ेंगे, ठीक है। बी पार्ट, बी पार्ट एक बार रीड करो। बी पार्ट में आपको कह रहा है two classes are conducted at different time slots and there are five students who study both the subjects. पांच बच्चे ऐसे हैं इन पचास में से जिन्होंने दोनों सब्जेक्ट लिए, अब लेकिन क्लासेस अलग-अलग टाइम पे हो रही है कि मैथ्स चार से पांच लगा दी तो बायो फाइव टू सिक्स लगा दी उसके बाद, तो आप ले सकते हो क्लासेस हैं। तो उसमें मैथ्स वाले बच्चे बदल थोड़ी गए, थर्टी स्टूडेंट्स हैं, बायो वाले बच्चे बदले थोड़ी है, ट्वेंटी है। लेकिन मुझे अब फाइव स्टूडेंट जो दोनों सब्जेक्ट जिन्होंने लिए है वो भी बता दिया इस पार्ट में कि फाइव स्टूडेंट है जिनके पास दोनों सब्जेक्ट है। और अब कह रहा है कि क्या ये मैथ्स और बायो ले सकते हैं, और मतलब यूनियन बिल्कुल ले सकते हैं क्योंकि क्लासेस अलग-अलग टाइम पे हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है हमें। लो बच्चों, तो यहां पर मेरे पास thirty, twenty and minus five, it will give you forty five. ठीक, तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है जिसमें आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ रहा है कि प्रैक्टिकली सोचना पड़ रहा है। प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्यों यूज किया था वर्ड, प्रैक्टिकली सोचना पड़ रहा है। दोनों क्लासेस एक साथ कैसे ले लोगे, नहीं हो पाएगी, तो हमने इसको जीरो ले लिया। ये मेन पॉइंट था इसका, ठीक है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है इस पे। चलो आगे देखते हैं, ये भी इजी क्वेश्चन है। ये तो आपका वन पॉइंट सिक्स का ला-, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, वन पॉइंट सिक्स एक्सरसाइज जो आपके एनसीईआरटी की एक्सरसाइज है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसको करें कन्वर्ट फटाफट से हो जाएगा। फिर इसके बाद थ्री सेट वाला एक क्वेश्चन ले लेंगे बस, थ्री सेट वाला। इसमें कह रहा है ग्रुप ऑफ सेवेंटी फाइव पीपल है, ग्रुप मतलब, ग्रुप मतलब यूनियन। अच्छा, लेकिन यूनियन किसका, क्रिकेट और टेनिस। तो हमने सिंबल ले लिया क्रिकेट और टेनिस, कितने हैं भाई, सेवेंटी फाइव है। Each like at least cricket और टेनिस, कि कम से कम एक तो वो लाइक करते हैं, या तो क्रिकेट खेलेंगे या टेनिस खेलेंगे। क्रिकेट वाले कितने हैं, ऑब्वियसली ज्यादा ही हो गए, फोर्टी।
Ten like cricket and tennis both, both मतलब क्रिकेट intersection टेनिस, टेन जो दोनों लाइक करते हैं। अच्छा कह रहा है आप वो बताओ जो ओनली टेनिस प्ले करे पर क्रिकेट प्ले ना करे, बहुत कम ही हो गया वैसे। और how many like tennis, tennis. अब देखो इसमें ना ए और बी पार्ट जो दिया हुआ, बी वाला पार्ट पहले सॉल्व हो पाएगा, क्योंकि अगर मैं बात करूं सिर्फ टेनिस की, मतलब ऐसे टेनिस वाले सेट की, तो वो निकल आएगा ना, चार में से तीन वैल्यूज दी हुई है। तो इसमें मैंने पहले क्या किया, सी यूनियन टी का फॉर्मूला लगाया, क्रिकेट यूनियन टेनिस, मतलब और, ये कट नहीं है, और लिखा ही है, ठीक है। Number of elements in C, number of element in T, number of element in C intersection T. क्या क्या वैल्यू दी है, यूनियन दिया है, बिल्कुल दिया है सेवेंटी फाइव, क्रिकेट वाले दिया है फोर्टी दिया है, टेनिस वाले हमें नहीं पता टोटल कितना टेनिस खेलते हैं, और जो दोनों खेलते हैं वो टेन है। चलो कर लेते हैं सॉल्व। सेवेंटी फाइव फोर्टी minus ten कितना हो गया, थर्टी हो गया, plus number of elements in T आ गया टेनिस। तो यहाँ पे अब क्या आ जाएगा, seventy five minus thirty, number of elements in T. तो कितने पीपल टेनिस प्ले कर रहे हैं, it is equal to forty five, it is equal to forty five. तो टोटल टेनिस प्ले करने वाले मुझे पता चल गए, लेकिन ए पार्ट जो अब हम सॉल्व कर पाएँगे उसमें कह रहा है तुम वो बताओ जो ओनली टेनिस प्ले करे, क्रिकेट प्ले ना करे। इसको ना लिखने के दो तरीके हैं, देखो इसको लिखने के दो तरीके हैं कि भाई टेनिस प्ले करे पर क्रिकेट मत प्ले कर, मतलब क्रिकेट पर मैंने लगा दिया कॉम्प्लीमेंट। अच्छा इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि T minus C, T minus C, tennis खेल रहे हैं पर क्रिकेट नहीं खेलेंगे। तो उसमें उसका फॉर्मूला क्या सीखा था कि भाई टी लेना है तो टी का पूरा सर्कल ले लो और दोनों में जो कॉमन है वो माइनस कर दो। टी वाले कितने हैं फोर्टी फाइव, दोनों में कॉमन कितने हैं दस, थर्टी फाइव ऐसे है जो सिर्फ टेनिस खेलेंगे, जो सिर्फ टेनिस खेलेंगे क्रिकेट नहीं खेलेंगे, थर्टी फाइव ऐसे है, ठीक है। तो ये आपका ये ए पार्ट बाद में हुआ है, बी पार्ट पहले हुआ है इसमें, और यही सीक्वेंस रहेगी, और कोई तरीका नहीं इसको करने का। मतलब वेन डायग्राम से भी करते हैं बच्चे वैसे, पर जब फॉर्मूला हमने सीख लिया तो ये छोटा फॉर्मूला तो आप लगा सकते हो, जब तीन सेट आएँगे तो बड़े वाला फॉर्मूला हम देखेंगे, ठीक है। हाँ तो ये तीन सेट वाला आ गया, ये फाइनल क्वेश्चन है बच्चों हमारा, एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। ये समझ आ गया तो चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। तीन सेट की बात कर रहा है, देखो जो जो चीजें गिवन है ना, जब ऐसे देखो आपको बोल दिया कि ए बी सी, आपको दिखने लग गया तीन चीजों के बारे में बात कर रहा है। सबसे बढ़िया तरीका तीनों चीजों को पहले कॉपी करना शुरू करो, मतलब क्या उनके बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो लिखनी शुरू करो। In a survey it was found that twenty nine people liked product A, प्रोडक्ट ए वाले कितने लोग हैं भाई? 29। अच्छा, 24 लाइक्ड प्रोडक्ट बी, बी वाले 24 पीपल है। 32 लाइक प्रोडक्ट सी, 32, लो जी ये लिख दिया, यहां तक सही है। ए वाले, बी वाले, सी वाले, पूरे पूरे सर्कल के मैंने वैल्यूज लिख दी। अब आगे बात कर रहा है कि 18 people liked both A and B, and आ गया ना, एंड मतलब ए और बी का इंटरसेक्शन कितने लोग हैं? 18। अच्छा, 16 like C and A, C intersection A 16 है। 15 लाइक्ड बी एंड सी, तो बी और सी का इंटरसेक्शन आ गया, लो कितना है? 15। और 10 liked all the three products, all the three products में आएगा तीनों का इंटरसेक्शन, ये लो तीनों का इंटरसेक्शन कितना है? 10। आपसे कह रहा है आप मुझे बताओ कितने लोगों ने सिर्फ सी को लाइक किया, ये, ये find how many like product C only ले लो। यहाँ पे, यहाँ पे ना क्वेश्चन को थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाते हैं, सी ओनली ये पूछ रहा है मेरे से, सी ओनली, सिर्फ ये वाला पार्ट। तो देखो इसको करने का ना, देखो सबसे बढ़िया तरीका क्या है, सबसे बढ़िया तरीका क्या है, आपको जितने अलग-अलग रीजन दिख रहे हैं ना बच्चों, जितने अलग-अलग रीजन, उनको ना तुम कुछ एक सिंबल असाइन कर दो। ऐसा करते हैं, इस वाले पार्ट को, इस वाले पार्ट को ए ले लिया, मतलब ये वाला पार्ट सारा, समझ रहे हो, ये वाला सिर्फ ये वाला पार्ट, फिर ये ले लिया बी, ये ले लिया सी, फिर ये डी पार्ट ले लिया, ये क्योंकि अलग से पार्ट दिख रहा है, इसे ई ले लिया, इसको एफ ले लिया, इसको जी ले लिया, ठीक है। ये वेन डायग्राम का देखो असली यूज अब तुम्हारे सामने आएगा। तुम देखो number of element in set A, भाई सेट ए के अंदर कौन कौन से अल्फाबेट दिख रहे हैं सेट ए के अंदर, ए डी ई जी, ये देखो ए वाले सेट के अंदर ये चार अल्फाबेट दिख रहे हैं आपको, कौन कौन से, A plus D plus E plus G. B के अंदर बताओ, B plus D plus F plus G, B plus D plus F plus G. C में बताओ, सी में C plus E plus F plus G, C plus E plus F plus G, ठीक। अब point A and B, A और बी का कॉमन देखो, ए और बी का कॉमन क्या है भाई, ए और बी का कॉमन डी और जी, डी और जी सिंबल दिख रहे हैं ना, ये इस तरह से रीजन आप असाइन कर देना। बी और आ, उसके बाद क्या, सी और ए, सी और ए में कॉमन क्या है, सी और ए में ये ई और जी, देखो ना ये वाला, ये सी और ए में कॉमन है, क्या है, ई और जी। लास्ट बी और सी में कॉमन क्या है, बी और सी में एफ और जी। और सबसे मेन जो ब्रेक थ्रू है इसमें, कह रहा तीनों में कॉमन क्या दिख रहा है तुम्हें, तीनों में कॉमन जी। वहां से मुझे एक वैल्यू मिल गई, वहाँ से मुझे एक वैल्यू मिल गई। तो भाई जी की वैल्यू मुझे मिल गई टेन, जी की वैल्यू मुझे मिल गई टेन। तो जी की वैल्यू अगर मैं टेन यहाँ पे रख दूँ, देखो बच्चों जी की वैल्यू अगर मैं यहाँ पे टेन रख दूँ, टेन इधर जाएगा माइनस में, एफ कितना हो जाएगा फाइव। बात समझ आ रही है? जी की वैल्यू टेन ये यहाँ पे रखी, टेन इधर आ गया माइनस में, एफ की वैल्यू फाइव आ गई। जी की वैल्यू टेन रखी, ई कितना आ गया सिक्स आ गया। अच्छा जी की वैल्यू टेन रखी, डी कितना आ गया एट आ गया। रिवर्स ऑर्डर में आपको सारे अल्फाबेट्स की वैल्यू मिलती जा रही है। इसके बाद तो कोई भी क्वेश्चन बन जाए, इसमें कोई भी चीज पूछ ले, बी ओनली, सी ओनली, अच्छा ए एंड बी बोथ, वो मतलब किस तरह के भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ए और बी ले रहे हो पर सी नहीं ले रहे, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, पर आप अल्फाबेट्स निकालने सीख लो। अब इसमें देखो आपका डी है, एफ है, जी है, डी एफ जी सब कुछ है। डी की वैल्यू एट, एफ की वैल्यू फाइव, थर्टीन, थर्टीन और ये कितना हो गया टेन, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री इधर गया माइनस में, तो सी की वैल्यू कितनी आ रही है नाइन। डी एफ जी तीनों की वैल्यू है, डी एट है, ई एफ जी लेना, सॉरी यहाँ पे ये ऊपर वाला आ रहा है, यहाँ पे क्या है E F G, six plus five आपको हो गया eleven, eleven plus ten twenty one, twenty one इधर गया तो सी की वैल्यू आ रही है इलेवन। इसमें डी एफ जी जो अभी हमने निकाला था वो आपका एट और फाइव कितना हो गया थर्टीन, थर्टीन और टेन ट्वेंटी थ्री, तो बी आपका सिर्फ वन आ रहा है, बी आपका सिर्फ वन आ रहा है, ठीक है। डी ई जी ध्यान से करो, D eight E six fourteen, fourteen और ये ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर उधर गया माइनस में, तो ए की वैल्यू आ रही है ट्वेंटी फोर, उधर गया माइनस में तो फाइव आ रही है, फाइव। सारे अल्फाबेट्स निकाल लिए। कह रहा है अब देखो कि पूछ क्या रहा है, product C only, C only वाला कौन सा बच्चों, सी ओनली वाला तो ये पार्ट है सिर्फ, ये सी सिंबल चाहिए, बस हो गया। यहां लिख देता हूं मैं आपको सी ओनली वाला सिर्फ ये चाहिए। तो आपको बोल रहा है, अ, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट सी ओनली, ठीक है, यहां पे हमने लिख दिया प्रोडक्ट सी ओनली। तो वर्किंग पीछे ही हो गई, जगह बच गई यहाँ पे। तो सी की वैल्यू आपने क्या निकाल ली थी बच्चों, इलेवन, तो आपका आंसर इलेवन, आपका आंसर इलेवन आ गया, ठीक है, आपका आंसर इलेवन आ गया। यही है, इस पेज पे तो इतना ही काम होगा, ठीक है, वर्किंग तो हमारी पीछे वाले पेज पे नहीं बढ़ गई। तो ये आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन था बच्चों, आना चाहिए आपको। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, इसमें आपकी सारी चीजें कवर हो जाएगी, तो इसको फटाफट निपटाते हैं। वैसे तो पॉज करके आप खुद भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन इसका जो लास्ट वाला पार्ट है वो De-Morgan's Law यूज होगा, तो मैं आपको जल्दी जल्दी करा देता हूँ। वन एट्टी स्टूडेंट्स है क्लास में, one hundred ten applied for JEE और सिक्सटी एट अप्लाइड फॉर नीट और twenty five had applied for both.
बोथ। अच्छा क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज, JEE को, JEE को मैंने क्या करा यहाँ पे, JEE को मैंने ले लिया ए, ठीक है, JEE को मैंने ले लिया ए, अच्छा नीट को ले लिया मैंने बी। तो यहां से शुरू करेगा, अभी टोटल पे बात मत करना। कह रहा है ए पे JEE में कितने बच्चों ने अप्लाई करा, 110। कह रहा है आ, नीट में कितने बच्चों ने अप्लाई करा, 60। अच्छा फिर बोथ, बोथ में क्या हुआ, ए Intersection बी कितने बच्चे हैं, 25। कह रहा है आप वो बच्चे बताओ जो JEE को अप्लाई कर रहे हैं पर नीट को अप्लाई नहीं कर रहे। मतलब ए पार्ट में क्या बोल रहा है, ए है पर नीट नहीं है, बी नहीं है। JEE अप्लाई कर रहे हैं पर नीट अप्लाई नहीं कर रहे, A minus B, JEE A minus B, A minus B का फॉर्मूला क्या पढ़ा आज हमने, ए में से इंटरसेक्शन माइनस कर दो, ये पार्ट तो हो गया। ए कितना 110, इंटरसेक्शन कितना आपका 25, तो ये आपका 85 आ गया, 85 आ गया। उल्टा कह रहा है नीट, नीट मतलब बी, बी को अप्लाई कर रहा है वो, पर JEE में अप्लाई नहीं कर रहा, मतलब बी माइनस ए पूछ रहा है। तो इसमें क्या करोगे, सिखाया तो आज, बी वाले सर्कल में से इंटरसेक्शन माइनस कर दो। अच्छा बी की वैल्यू कितनी है, नीट वाले कितने स्टूडेंट है 60, और दोनों में कॉमन कितना है 25 है, कितना आ गया आपका 35, 35। ये दोनों पार्ट तो हो गए। तुम बोलोगे यार इसका क्या यूज है, 180 स्टूडेंट, ये क्या यूनियन है? देखो एक लॉजिकली बात सोचो, आपको ए दे दिया, बी दे दिया, इंटरसेक्शन दे दिया, और अगर तुमने इसको यूनियन ले लिया तो फिर तुम उस फॉर्मूले को कैसे अप्लाई कर पाओगे? देखो सी पार्ट में आप कंफ्यूज मत होना, सी पार्ट में पूछा है JEE और नीट, JEE और नीट मतलब ए और बी, मतलब ए यूनियन बी, ये पूछा आपसे। तो ए यूनियन बी का फॉर्मूला ये था। अच्छा ए में पीछे एलिमेंट कितने थे 110, बी में कितने थे 60, ये 25 थे। ये कितने हो गए आपके 110 प्लस 35, 145। तुम बोलोगे यार यूनियन अगर 145 आ रहा है तो 180 है क्या? अरे भाई ये यूनिवर्सल सेट है, जब चारों ही वैल्यू दे देगा ना यूनियन के फॉर्मूले की, तो वो जो टोटल वैल्यू है, मैंने क्या कहा था टोटल वैल्यू को यूनियन ले लेना, लेकिन अगर फॉर्मूले में चार टर्म्स होती है यूनियन ए बी इंटरसेक्शन, चारों वैल्यू दे दी तो टोटल को कभी यूनियन मत लेना, उस टोटल को लोगे तुम यूनिवर्सल सेट। तो that means यहां पे यूनिवर्सल सेट आपको गिवन है 180। और अब फाइनल पार्ट, लास्ट क्वेश्चन आज के क्लास का, कह रहा है JEE नहीं फॉर्म भरा उसने और नोर नीट का भी फॉर्म नहीं भरा। देखो देखा लग रहा है एक्सप्रेशन, ये ए में भी अप्लाई नहीं करा, बी में भी अप्लाई नहीं करा, मतलब कुछ नहीं करा इसने। तो कह रहा है भाई De-Morgan's Law लगाओ। De-Morgan's Law क्या कहता है, कॉम्प्लीमेंट पूरे पे ले जाओ, बीच में साइन उल्टा कर दो। और कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए हमें क्या सिखाया गया है, यूनिवर्सल में से उसी सेट को माइनस कर दो बच्चों जिसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है। हुई क्लास खत्म उसी पॉइंट पे जो बीच में 10 बार यूज हुआ है। यूनिवर्सल 180, ये 145, कितना हो गया? 35। लो मजा आ गया, सारे क्वेश्चन हो गए आपके। तो यहाँ पे आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया मेरी तरफ से, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन और डिस्कस करेंगे जैसे टाइम मिलता हम लोगों को नेक्स्ट क्लास में। और second chapter relation and function बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर ट्वेल्थ क्लास, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में भी हमारा जो फंक्शंस है वो मेजर कैलकुलस में यूज होता है, और कैलकुलस हमारा आउट ऑफ 80 35 मार्क्स का है ट्वेल्थ क्लास में। तो कैलकुलस अगर स्ट्रॉन्ग करना है तो आपको फंक्शन स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, और फंक्शन ट्वेल्थ में तभी समझ आता है जब इलेवंथ का फंक्शन हम ध्यान से पढ़ते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं बच्चों, आज की क्लास में इतना ही करेंगे, काफी सारे क्वेश्चन कराए, इनको एक बार रिवाइज कर लेना, ठीक है। चलो थैंक यू।